गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? गुड। आज आपके लिए class 11th की history का chapter 2 का part - 3 लेके आया है technoshiksha. तो अगर आप 11th के स्टूडेंट्स हैं या आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों ही तरह के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियोज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने सभी साथियों को जो तैयारी कर रहे हैं यूपीएससी की या class 11th में स्टूडेंट्स हैं उन्हें ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। ओके, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी आप तुरंत करें। तो शुरू करें आज का chapter 2, chapter 2 का part - 3। इससे पहले दो पार्ट हम कर चुके हैं, अगर आपने नहीं किए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक देखकर आप उन चैप्टर्स को कर सकते हैं। ठीक है, प्लेलिस्ट में आपके चैप्टर class 11th और क्लास 12th सबके अलग-अलग वीडियोस बने हुए हैं। class 11th के वीडियोस अलग हैं, क्लास 12th के वीडियोस अलग हैं history के, और आपके कंपटीशन मैथ्स रीजनिंग के वीडियोस चैप्टर वाइज अलग-अलग हैं। ठीक है, 11th की आपकी बुक का नाम है थीम्स इन वर्ल्ड history. मैंने कहा इसका चैप्टर 1 इस पेंडेमिक में जो स्कूल नहीं चल पाए उसकी वजह से फर्स्ट कुछ चैप्टर हटाए गए हैं, जिनमें से पहला चैप्टर था। ओके, दूसरा चैप्टर ही इस साल आपका है और ये केवल इसी सत्र के लिए यानी इसी सेशन के लिए 2020 और 21 के लिए हटाया गया है। तो शुरू करते हैं हम आज की क्लास। अब टाइम वेस्ट ना करते हुए जल्दी आगे बढ़ते हैं। मैंने कहा चैप्टर का नाम है writing and city life. Good. अब इसमें जो दो चैप्टर, दो टॉपिक हम कर चुके हैं, दो पार्ट हम कर चुके हैं और आज हम शुरू करने जा रहे हैं urbanisation in southern Mesopotamia, temples and kings, यानी कि दक्षिणी मेसोपोटामिया का शहरीकरण। कैसे वहां शहरीकरण अर्बनाइजेशन शुरू हुआ उसके बारे में बताता है। इसमें टेम्पल्स एंड किंग्स इनके बारे में डिटेल से बताया गया है। कहता है फ्रॉम 5000 बीसी, बीसीई यानी कि ईसा से भी 5000 साल पहले। अब ईसा के बाद हम 2020 आ चुके हैं और उसके 2020 प्लस 5000 यानी आज से लगभग 7000 साल पुरानी बात कहता है। ठीक है, settlements had begun to develop in southern Mesopotamia. Settlement शुरू हुआ कहां पर? साउदर्न मेसोपोटामिया में, बस्तियों का विकास आज से 7000 साल पहले। The earlier cities emerged from some of these settlements, और यही जो सेटलमेंट्स थे, बस्तियां थी, इन्हीं बस्तियों से कुछ शुरुआत के शहर डेवलप हुए। बस्तियां ही धीरे धीरे क्या बनी? शहर। कहता है दक्षिण मेसोपोटामिया में शहरों की शुरुआत कैसे शुरुआत हुई? एक मंदिरों के पास, दूसरा कहता है व्यापारिक केंद्रों के पास, और तीसरा कहता है शाही शहर। ठीक है, मंदिरों के पास में लोग इकट्ठे होते चले गए, मंदिर सेंटर बनते गए, और दूसरा कहता है व्यापारिक केंद्र जो थे उनके पास में, और तीसरा कहता है शाही शहर। इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए भी लिखा गया है, cities begin in southern Mesopotamia, first developed around temples, second developed as centres of trade, third one is imperial cities.
कहता है डेवलपमेंट ऑफ टेम्पल्स, इस टॉपिक को हम बड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। कहता है मंदिरों का विकास, इसके अंदर हम कुछ ले रहे हैं, जैसे कि पहला पॉइंट मंदिरों का निर्माण। ठीक है, मंदिरों का विकास में पहला पॉइंट आता है कंस्ट्रक्शन ऑफ टेम्पल्स। कहता है early settlers began to build temples at selected spots in their villages. बाहर से आकर बसने वाले लोगों ने अपने गांव में कुछ चुनी हुई जगहों पर क्या बनाने शुरू किए? मंदिर। और कहता है the earliest known temple was a small shrine, छोटा सा देवालय था जो शुरुआत के ज्ञात मंदिर थे। The temple was made of unbaked bricks, कच्ची ईंटों के बने हुए होते थे। और मंदिर के चारों ओर क्या होते थे? मैनी रूम्स, कई सारे कमरे बने होते थे। कहता है प्रारंभ में मंदिर साधारण घरों से अलग किस्म के नहीं होते थे। जो मंदिर थे और जो साधारण घर थे वो लगभग एक जैसे होते थे, कुछ अलग नहीं बने होते थे मंदिर। For the temples was the house of God. कहता है क्यों? क्योंकि मंदिर भी तो किसी देवता का ही घर है, मंदिर भी तो घर है। किसका घर है मंदिर? देवताओं का घर। Okay, but temples always had their outer walls going in and out at regular intervals. ये खास बात कह रहा है, परंतु मंदिरों की बाहरी दीवारें कुछ खास अंतरालों के बाद भीतर और बाहर की ओर मुड़ी हुई होती थी। ऐसे भीतर और बाहर की ओर मुड़ी हुई होती थी। समझ आया ना? अंदर को फिर बाहर, फिर अंदर, फिर बाहर। जबकि साधारण घरों की दीवारें ऐसी नहीं होती थी, which no ordinary buildings have ever had. Clear है पॉइंट? ओके, मैं आपको पिक्चर दिखा देता हूँ। ये एक दिवाले का पिक्चर है, मेसोपोटामिया से जो शुरू का मंदिर प्राप्त हुआ है। ओके, ये उसका अंश मात्र रह गया है। अगर हम देखें तो इसका ऊपर तक ऐसे था। ओके, ऊपर इसकी भी एक स्ट्रक्चर था ऐसे, ये पूरा स्ट्रक्चर बनता था। तो वर्तमान में इसका स्ट्रक्चर इतना बचा हुआ है। ओके, आप इसमें देख सकते हैं, मैंने कहा था अंदर और बाहर की ओर मुड़ी हुई दीवारें। ओके, पहले अंदर को फिर बाहर को, फिर अंदर को फिर बाहर को, तो ये चारों ओर ऐसी ऐसी दीवारें हैं, फिर बाहर फिर अंदर। और नॉर्मल हाउसेज में ऐसा नहीं था, बस यही डिफरेंस था, बाकी नहीं तो मंदिर भी घरों की तरह ही होते थे। ओके, ये देखिए आप इसका देख सकते हैं डिजाइन, इसमें आपको और क्लियर दिख जाएगा, अंदर और बाहर की ओर मुड़ी हुई। कहता है दूसरा पॉइंट, मंदिर के देवी देवता, gods goddesses of the temples. क्या कहता है? Temples were the residence of various gods and goddesses. मंदिर में विभिन्न प्रकार के देवी देवताओं के निवास स्थान थे। Like Ur, Ur was the moon god, चंद्र देवता थे उर। फिर कहता है Inanna, Inanna goddess of love and war, प्रेम और युद्ध की देवी थी इनाना। ओके, कहता है people used to offer grain, curd and fish to the temple for the gods and goddesses. लोग देवी देवताओं के लिए मंदिर में अन्न, दही, मछली चढ़ाते थे। ठीक है, देवताओं को क्या ऑफर करें? जो हम खाएंगे, जैसा हमारा खान पान होता है वही हम अपने देवी देवताओं को खान पान देते हैं। समाज में वही तो स्थान होता है। ठीक है, आप देखेंगे पहाड़ी इलाकों में जहाँ पर क्या नाम है मीट खाया जाता है तो वहाँ बलि की प्रथा होती थी। बाकी जो क्या नाम है समुद्र तटीय इलाकों में मछली की पूजा, मछली वगैरह भी चढ़ाते हैं पूजा में। और आप देखेंगे दक्षिण भारत या बाकी जगह नारियल भी चढ़ाया जाता है। तो जैसा हमारे पास अवेलेबिलिटी होती है उसी प्रकार की हम ऑफरिंग्स करते हैं, मतलब प्रसाद चढ़ाते हैं। ठीक है, तो यहाँ के लोग भी देवी देवताओं के लिए क्या करते थे, मंदिर में अन्न, दही, मछली चढ़ाते थे। सैद्धांतिक रूप से आराध्य देव क्या कहता है, जो आराध्य देव है खेतों, मत्स्य क्षेत्रों और स्थानीय लोगों के पशुधन के स्वामी माने जाते थे। तो हमारे आराध्य किसके हुए? खेतों, मछली पालन, ताकि हमारे यहाँ मछली अच्छी हो, पशुधन अच्छा हो, हम इसीलिए तो स्वामी मान रहे हैं उनको, इसीलिए तो हम पूजा कर रहे हैं। ठीक है, तो कहता है सैद्धांतिक रूप से आराध्य देव खेतों, मत्स्य क्षेत्रों और स्थानीय लोगों के पशुधन के स्वामी माने जाते थे। ये देखिए, ये गॉडेस ऑफ लव एंड मैंने कहा वॉर बताया आपको इनाना। ओके, ये इनाना का एक चित्र आपको गूगल से दिया गया है। ओके, आइए तीसरा पॉइंट इसमें आता है मंदिरों में परिवर्तन, चेंजेस इन टेम्पल्स। कहता है the temples started to develop gradually, धीरे धीरे मंदिरों का विकास होने लगा। कहता है मंदिरों में व्यापारिक गतिविधि के कारण मंदिर बड़े होते गए। पहला तो इसने कहा क्या हुआ, मंदिरों का धीरे धीरे विकास हो रहा है। कैसे हो रहा है? The temples grew larger due to trade activities in the temple. Trade activities, व्यापारिक जो केंद्र है वो बनते जा रहे थे मंदिर, व्यापारिक गतिविधियां मंदिरों के अंदर की जाने लगी। कहता है लोगों की गतिविधियां बढ़ने लगी, people's activities started increasing, the responsibility of priest started increasing. जब लोगों की गतिविधि बढ़ेगी तो पुरोहित की जिम्मेदारी बढ़ेगी। ठीक है, कहता है in time the processing of produce, जो वहाँ पे प्रोडक्शन होने लगा, प्रोड्यूसिंग होने लगी। कहता है for example oil pressing, grain grinding, spinning and the weaving of woollen cloth was also done in the temple. समय आने पर उपज को उत्पादित वस्तुओं में बदलने की प्रक्रिया, उपज को उत्पादित वस्तुओं में बदलने की प्रक्रिया, मतलब उपज मीन्स जो आपका रॉ मटेरियल उगा है, उत्पादित वस्तुएं मतलब जो उससे तैयार माल किया जा रहा है। ओके, जैसे कि तेल निकालना, अनाज पीसना, काटना और ऊनी कपड़ों को बुनना, ये सब मंदिर में ही किया जाने लगा। Gradually increased the activities in the temples through written records of allocation and distribution of above family level administrators, employers of traders, grain, plough animals, bread, beer, fish, etc. and the main urban institution took the form of. कहता है मंदिरों में घर परिवार से ऊपर के स्तर के व्यवस्थापक, मतलब जो फैमिली लेवल से बड़े लेवल का जो सारा काम हो रहा है, व्यापारियों के नियोक्ता, अन्न, हल जोतने वाले पशुओं, रोटी, जौ की शराब, मछली, आदि आवंटन और वितरण सब कुछ वहीं हो रहा है मंदिर के अंदर, और इनके लिखित अभिलेख रखे जा रहे हैं। धीरे धीरे अपने क्रियाकलाप बढ़ा लिए और इस तरह मंदिर के आसपास मुख्य शहरी संस्था का रूप हो गया। मैंने कहा था पहले शहर कहाँ डेवलप हुए? मंदिरों के आसपास। ओके, तो कहता है मंदिरों में क्या हुआ? ट्रेड सेंटर्स बन गए, मंदिरों के अंदर ही व्यापारिक केंद्र डेवलप हो गए, मंदिरों के अंदर ही सारी क्रिया होने लगी। फोर्थ पॉइंट है इंपॉर्टेंस ऑफ टेम्पल्स। कहता है मंदिरों का महत्व, मंदिर व्यापारिक केंद्र, the city was governed by the temple, पूरी शहर का संचालन ही मंदिर से होने लगा। मंदिर अब एक तरह से सत्ता का केंद्र हो गया। ओके, मंदिर में व्यापारिक माल व अनाज रखा जाता था। Okay, commercial goods and food grains were kept in the temple. People worshipped in the temple, मंदिर में लोग पूजा करते थे। The temple used to have rooms for labourers, मंदिर में मजदूरों के लिए कमरे भी बनाए होते थे अलग से। कहता मंदिरों के निर्माण और रखरखाव में राजा की भूमिका। फिफ्थ पॉइंट आ गया इसमें, role of the king in the construction and maintenance of temples. कहता है When there was continuous warfare, those chiefs who had been successful in war could oblige the follower by distributing the loot. लंबे समय तक एक लड़ाई चलने के, चलने के बाद जो मुखिया लड़ाई जीतता था वह क्या करता था, जो उसके फॉलोवर्स थे और जो उसके साथी थे उनमें लूट का माल बांटकर उन्हें खुश कर देता था। ठीक है, लड़ाई करी तो अपने जो साथी है उनमें सब में लूट का माल बांट लिया, और हारे हुए समूह को वह अपना क्या बना लेता था, चौकीदार, सर्वेंट बना लेता था या अपना गार्ड बना लेता था। आप मंदिर में क्या करोगे, चौकीदारी करोगे। Okay, later this king started offering precious gift to the deities. लूट का माल भी मंदिरों में चढ़ाया जाता था, मंदिरों में मंदिर से और विकसित करे जाते थे, मंदिरों में पैसा लगाया जाता था। और बाद में इन राजाओं ने क्या किया, बहुमूल्य भेंट को देवताओं पर अर्पित करना शुरू कर दिया। ठीक है, मैंने कहा बहुमूल्य भेंट मंदिर में चढ़ाने लगे राजा। इससे क्या हुआ, कहता है उन्होंने मंदिरों की धनराशि के वितरण का रिकॉर्ड रखना शुरू किया। जब मंदिर में धनराशि बढ़ गई तो उसका रिटर्न रिकॉर्ड्स रखना पड़ा। इससे मंदिरों की सुंदरता बढ़ गई। जब रिकॉर्ड रहा, पैसा आ रहा है, मंदिर भव्य हो रहे हैं। Okay, this increase the beauty of temples. This system gave the king a high place and established his complete. इस व्यवस्था ने जो राजा वहां पर बहुमूल्य भेंट दे रहा है, मंदिरों को बढ़ा चढ़ाकर उसकी भव्यता को बढ़ा रहा है, तो कहता है इस व्यवस्था ने राजा को ऊंचा स्थान दिलाया समाज में और समुदाय पर उसका पूर्ण नियंत्रण स्थापित किया। समुदाय पर उसका पूरा नियंत्रण हो गया। ठीक है, लोग रहते थे खुश कि राजा मंदिर को डेवलप कर रहा है, मंदिर बन रहा है, यानी कि राजा अच्छा काम कर रहा है, यही लोग मान लेते थे, क्योंकि मंदिर में ही सारी ट्रेड एक्टिविटीज वगैरह सब हो रहा था।
कहता है युद्धबंदियों और स्थानीय लोगों को अनिवार्य रूप से मंदिर का अथवा प्रत्यक्ष रूप में शासक का काम करना पड़ता था। जो युद्धबंदी है, ठीक है, और वो जो वहां के लोग हैं, तो कहता है अनिवार्य रूप से जरूरी, कंपलसरी है, मंदिर का काम करेंगे, मंदिर के निर्माण में अपना योगदान देंगे या शासक का काम करेंगे, शासक को जो भी अपना काम करवाना है उन लोगों से करवाएगा। कहता है according to an estimate 1500 man work 10 hours a day for 5 years to build a temple. कहता है एक अनुमान के मुताबिक 1500 आदमियों ने 5 साल तक प्रतिदिन 10 घंटे काम किया था, तब जाके बना था एक मंदिर। ठीक है, एक मंदिर को बनाने के लिए 1500 लोग 5 साल तक रोज 10 घंटे काम कर रहे हैं। आप सोचो, तब जाकर के बना एक मंदिर। और लोगों को काम के बदले क्या दिया गया? अनाज। ठीक है, ओके, चलें आगे। अगला कहता है, आगे कहता है उन्होंने मंदिरों की धनराशि के, ये तो हमने पढ़ लिया, यही है। अब आता है अगला टॉपिक, मंदिरों का विकास के अंदर हमने इसके सारे पॉइंट्स पढ़े। ठीक है, ओके, मंदिरों का विकास जो था उसके अंदर हमने इसके ये सारे पॉइंट्स पढ़े। अब आगे चलते हैं। मैंने कहा लाइफ इन द सिटी, शहरी जीवन, ये टॉपिक है आपकी बुक में। कहता है there was an elite class in the society, society में एक एलिट क्लास था, एक संभ्रांत वर्ग, एक उच्च वर्ग। The small section of the society had a major share of the wealth. इस समाज के छोटे से भाग के पास समाज का ज्यादा भाग था। होता क्या है, मैं आपको हमेशा हर समाज की बात कहें, आज के भी समाज की बात कहें हम, समाज के एक छोटे वर्ग के पास समाज का एक मोटा हिस्सा होता है ना, समाज के एक छोटे वर्ग के पास समाज का एक मोटा हिस्सा पाया जाता है, वही तब भी था। ओके, जो अमीर वर्ग है वो एक छोटा सा अमीर वर्ग ही तो है, जो मैक्सिमम पूरे देश की जीडीपी का अधिकतर योगदान उनके पास है, अधिकतर हिस्सा उनके पास है। कहता है धन दौलत का अधिकांश हिस्सा समाज के इस छोटे से वर्ग के पास था। इस बात की पुष्टि इस बात से होती है कि उर नगर में राजाओं और रानियों की कुछ कब्रों से आभूषण, सोने के पात्र, सफेद सिप्पियां और लाजवर्द जड़े हुए लकड़ी के वाद्य यंत्र, सोने के सजावटी खंजर, ये सारी चीजें मिली है। लाजवर्द, ठीक है, लाजवर्द एक पत्थर है, कह रहा वो जड़ा हुआ लकड़ी के वाद्य यंत्र, wooden musical instrument, ornament, gold daggers etcetera. Okay, ये देखिए कब्रों में सामान रखा जाता था उनके, जो जितना अमीर होगा वो उतना ज़्यादा सामान रखेगा, कीमती सामान रखेगा, जो गरीब होगा वो कीमती सामान नहीं रखेगा। ओके, एकल परिवार में कहता न्यूक्लियर फैमिली, एकल परिवार में एक पुरुष, उसकी पत्नी और बच्चे शामिल होते हैं। ठीक है, चले आगे।
हाँ जी, हिंदी में एक लाइन रह गई है, ये वाली लाइन कहता है nuclear family practice was prevalent in Mesopotamia society. Mesopotamia society में न्यूक्लियर फैमिली प्रैक्टिस में थी। न्यूक्लियर फैमिली मतलब एकल परिवार। ओके, मेसोपोटामिया की सभ्यता में, समाज में एकल परिवार का प्रचलन था। वॉज कंसिडर्ड द आइडियल, और इसको ही आइडियल माना जाता था, यही एक आदर्श था। तो आप हिंदी में लिख सकते हैं, मैंने कहा मेसोपोटामिया समाज में एकल परिवार प्रचलन में था और यही आदर्श माना जाता था। ओके, फिर कहता है nuclear family comprise a man, his wife and children. एकल परिवार किसको मान रहा है? कहता है एक पुरुष, उसकी पत्नी और बच्चे। ठीक है, विवाह में उपहारों का आदान प्रदान होता था। Gifts were exchanged by both parties in marriages. आज भी विवाह में उसका क्या नाम है, गिफ्ट्स का एक्सचेंज होता है ना। ओके, वर वधु आपस में एक दूसरे के परिवार के लिए पूरे गिफ्ट्स लेके आते हैं। कहता है both sides use to sit together and dine. परिवार कहता है दोनों पक्ष एक साथ बैठते थे और भोजन करते थे। फिर कहता है and made offering in a temple. Offering मतलब भेंट चढ़ाते थे मंदिर में जाकर। Father's house, herds, fields etcetera were inherited by the sons. Sons को क्या मिलता है इनहेरिटेंस में? कहता है पिता का घर, पशुधन, खेत आदि उसके पुत्रों को प्राप्त होता था। आता है, कहता है स्पेशलिटी ऑफ उर सिटी। उर नगर की विशेषताओं के बारे में पढ़ते हैं। पहले तो हम देखते हैं खोज, एक्सकेवेटेड, कब इसको खुदाई की गई। खुदाई ना, उर उन नगरों में से एक था जहां सबसे पहले खुदाई का कार्य किया गया था। Ur one of the earliest cities to have been excavated. Mesopotamia के उर शहर की खोज 1930 के दशक में सुव्यवस्थित ढंग से की गई। Ur city of Mesopotamia was excavated in the 1930s in a systematic manner. नगर नियोजन पद्धति का अभाव। उर नगर में क्या था? टाउन प्लानिंग नहीं थी, एब्सेंस था इसका। ओके, कहता the narrow winding streets indicate that wheeled cart could not have reached many of the houses. उर नगर की गलियां टेढ़ी मेढ़ी और संकरी थी। संकरी बिंदी आएगी यहाँ पे, ठीक है। उर नगर की गलियां टेढ़ी मेढ़ी थी और संकरी थी। यहाँ घरों में पहिए वाली गाड़ियां नहीं पहुंच पाती थी। देखो, ठीक है, जो पहिए वाली गाड़ियां, चाहे ठेला गाड़ी हो चाहे किसी भी तरह की गाड़ी हो, बैलगाड़ी, ओके, कहता ये नहीं पहुंच पाती थी। क्यों? गलियां संकरी थी, छोटी सी थी और टेढ़ी मेढ़ी थी। कोई इधर को मुड़ रही गली, फिर ऐसे गलियां बहुत ही टेढ़ी मेढ़ी थी। तो गलियां टेढ़ी मेढ़ी और संकरी थी। तो अनाज के बोरे और ईंधन के गट्ठे शायद गधे पर लादकर घर तक लाए जाते होंगे। कहता sacks of grain and firewood wood, firework wood, ठीक है, would have arrived on donkey back. The different shape of the narrow and winding streets and the irregular shape of houses, plots also indicates an absence of town planning.
पतली और घुमावदार गलियां तथा घरों के भूखंडों का भिन्न भिन्न आकार, अलग अलग आकार में कटे हुए, कोई छोटा बड़ा, हर अलग तरह का, कि वहां नगर नियोजन पद्धति का अभाव था। करेक्ट। जल निकासी प्रणाली की अनुपस्थिति, absence of drainage system, drainage system भी बहुत ही बेकार था। क्या बताता है ये? कहता है absence of drainage system in Ur city, Ur नगर में जल निकासी व्यवस्था की अनुपस्थिति, absence. Drains and clay pipes were instead found in the inner courtyards of the houses and it is thought that house roofs sloped inwards and rainwater was channeled into sumps in the inner courtyard. Sumps कहता है ये अंदर एक हौज बना दिया जाता था। देखिए इसको कहता है नालियां और मिट्टी की नलिकाएं घरों के भीतरी आंगन में पाई गई है। तो नालियां अंदर जा रही है, बाहर नहीं आ रही घर से, ये घर के आंगन में, चारों तरफ कमरे हैं, ये बीच में आंगन है, तो सारा नाली का पानी, सारा पानी जो है गंदा पानी, वो घर के आंगन में भर रहा है। ओके, छत के जो पाइप है वो भी बाहर गिर रहे हैं। हमारी छतों से पाइप बाहर गिरता है ना नाली में पानी, ये छतों का पानी, छतों का स्लोप ही ऐसा बनाया गया, छत का स्लोप बनाया गया है इस तरफ को, आंगन की तरफ को। समझ आया? तो क्या कहता है, छतों जिससे देखो नालियां और मिट्टी के नलिकाएं घरों के भीतरी आंगनों में पाई गई हैं, जिससे यह समझा जाता है कि घरों की छतों का ढलान भीतर की ओर होता था और वर्षा का पानी निकास नालियों के माध्यम से भीतरी आंगन में बने हुए हौज में ले जाया जाता था। अंदर एक हौज बनाया हुआ है जिसमें कि पानी को ले जाया जा रहा है। शायद यह इसलिए किया गया था कि एक साथ तेज बारिश आने पर घर के बाहर की कच्ची गलियां बुरी तरह कीचड़ से न भर जाए, गली में कीचड़ ना हो जाए, इससे बचाने के लिए उन्होंने अपने आंगन में ही कीचड़ कर दिया। समझे इनका, इनकी समझदारी। और आप जब अगली क्लास में हड़प्पा सभ्यता पढ़ेंगे, आप वहां की जल निकासी व्यवस्था को देखेंगे तो दुनिया की सर्वोत्तम व्यवस्थाओं में से एक। तो आप देखेंगे, ठीक है, अगले साल जब आप पढ़ेंगे हड़प्पा सभ्यता, वहां का ड्रेनेज सिस्टम, उसका अर्बनाइजेशन, उसका शहरीकरण, ठीक है। तो आते हैं, कहता है लैक ऑफ सैनिटेशन, सफाई व्यवस्था का ना होना। ऐसा मालूम होता था कि लोग अपने घर का सारा कूड़ा कचरा बाहर गली में डाल देते थे। घर का कूड़ा बाहर गली में भर दिया, गली उससे ऊंची उठती जा रही है, जहां आने जाने वाले लोगों के पैरों के नीचे दबता रहता था। अब क्या होता था, गली ऊंची उठती रहती थी। आज भी देखते हैं प्राइवेट कॉलोनीज में गलियां उठती रहती है ना, बार बार गली को ऊपर ऊपर बना दिया जाता, पर कचरा तो नहीं डाल रहे। ये लोग क्या करते थे, कचरा भर देते थे गली में। बारिश होती थी वो कच कच करता था, इसीलिए उन्होंने पानी भी अंदर बन दिया था कि अंदर ही गिर जाए पानी, यार बाहर तो सारा कचरा है। घर का सारा कूड़ा करकट कचरा सब गली के फेंक दिया जाता था।
नो रूम विंडोज, कमरे में खिड़कियों का ना होना। Ur city houses did not have windows, this would have given families their privacy. उर नगर के घरों में खिड़कियां नहीं होती थी, इससे थोड़ा गोपनीयता रहती थी ना, उनको लगता था। कहता है सुपरस्टिशंस अबाउट हाउसेज, घरों के बारे में अंधविश्वास। In Mesopotamia superstitions were prevalent among people about building houses. Mesopotamia में घर बनाने को लेकर लोगों में अंधविश्वास प्रचलित था। ये बड़े अंधविश्वासी थे घर के मामले में। कहता है यदि घर की दहलीज ऊपर उठी हुई होगी तो धन दौलत आएगी, घर का दहलीज अगर हमारी उठी हुई होगी तो धन दौलत आएगी। सामने घर के दरवाजा किसी दूसरे घर की ओर ना खुले भाई, ये सामने दूसरे का घर और हमारा भी घर ना खुले भाई, तो सौभाग्य प्रदान करता है। अगर सामने होगा तो सौभाग्य नहीं आएगा, है ना। कहता है front door that did not open towards another house was lucky, जब नहीं होगा तभी लकी होगा। But if the main wooden door of a house open outward the wife would be a torment और टू हर हस्बैंड। यदि घर का मुख्य दरवाजा लकड़ी का बना हो तो वह भीतर की ओर ना खुलकर बाहर की ओर खुले तो पत्नी अपने पति के लिए दुख का कारण बनेगी। ठीक है, अगर दरवाजा लकड़ी का बना है और वो अंदर की ओर नहीं खुल के बाहर की ओर खुल रहा है तो मतलब पत्नी अपने पति के दुख का कारण बनेगी, ये इनका अंधविश्वास थे। कहता ग्रेव्स यानी कब्रें। उर नगर में नगरवासियों के लिए कब्रिस्तान था जिसमें शासकों और जनसाधारण को दफनाया जाता था। अभी हमने एक कब्र का चित्र देखा था तो मैंने कहा उनके साथ पता चलेगा कि ये किंग का एक ऐसा है, अगर किसी कब्र के अंदर बहुत ही सारा लग्जरी सामान रखा गया है तो किसी रॉयल की कब्र है, नहीं तो किसी कॉमनर्स की कब्र है। But a few individuals were found buried under the floors of ordinary houses. परंतु कुछ लोग साधारण घर के फर्शों के नीचे भी दफनाए हुए पाए गए हैं। कुछ तो ऐसी भी कब्र मिली है जो घर के अंदर, ठीक है, घर के अंदर फर्श में दबा दिए गए थे उन्होंने। आज ही हम चैप्टर को यहीं फिनिश करते हैं, इसका फोर्थ पार्ट जल्दी लेके आएंगे। तो आज यहीं पर हम चले, नमस्कार, ओके, टाटा, बाय बाय।